शिवपुर गांव में मंगलू नाम के एक चोर का बड़ा आतंक था। आए दिन किसी न किसी के घर वो हाथ साफ करता ही रहता था। लेकिन धीरे धीरे गांव के लोग भी अब काफी सचेत हो गए थे। एक दो बार लोगों ने उसे चोरी करते रंगे हाथों पकड़ा तो उसे खूब मार पड़ी। सभी लोग चौकन्ने थे और ऐसे में मंगलू के लिए चोरी करना बहुत मुश्किल हो रहा था।
ए सूरज, चल एक बढ़िया से चाय पिला। अरे मंगलू तू अब बड़े दिनों बाद दिखा आज है, वो भी दिन के उजाले में। पूरे दो हफ्ते हो गए यार, कुछ हाथ नहीं लगा, सबके सब चालू हो गए हैं, ताला लगा कर रखते हैं घर में, या फिर कोई ना कोई बैठा रहता है चौकीदारी करने। तभी सोचूं गांव में इतना सन्नाटा क्यों है, वरना तेरी कारस्तानियां सुनने को ना मिले, ऐसा कोई दिन नहीं जाता था। हाँ यार, वो भी क्या दिन थे। अब ये सब छोड़ और जल्दी से चाय पिला मलाई मार के। देख भाई मंगलू, दोस्ती अपनी जगह और काम धंधा अपनी जगह। तेरा पहले से बहुत उधार है, पहले उसे चुका, फिर पिलाता हूँ तुझे अपनी स्पेशल चाय। वाह बेटा वाह, जब तक एडवांस पैसे देता था तुझे तब तो बड़ा मंगलू भैया मंगलू भैया करता था, हैं? जरा सी तंगी क्या हो गई, तूने हिसाब किताब शुरू कर दिया है। हाँ तो तू कौन सा बड़ा महात्मा है, चोर है तू चोर, तेरा कोई दीन ईमान तो है नहीं। साफ बात है भैया, जब तक पैसा नहीं तब तक चाय भी नहीं। हाँ सूरज के बच्चे, देख लूंगा तुझे। हाँ
मंगलू चिढ़कर वहां से चला जाता है और एक पेड़ के नीचे बैठकर सोचने लगता है।
क्या करूं, कैसे करूं, ऐसे तो काम नहीं चलने वाला। आज सूरज ने चाय नहीं पिलाई, कल वो बिरजू भी खाना देने से मना कर देगा। नहीं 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 नहीं, दिमाग के घोड़े दौड़ा मंगलू, कुछ तो सोच।
शाम का समय था, रात बस होने को थी। मंगलू खुद से बातें कर ही रहा था कि तभी उसे पास में ही कुछ बच्चों की आवाजें सुनाई दी। वो बच्चे आसमान में चांद को देखकर आपस में बातें कर रहे थे।
अरे कृष्ण, तू इतना रो क्यों रहा है? पिछली बार भी तो चंदा मामा ऐसे ही छोटे हो रहे थे ना, फिर से वापस भी तो आ गए थे। मैंने पूछा था माँ से, उन्होंने बताया कि ऐसा हर पंद्रह दिन में होता है। चंदा मामा पूरन मासी को फिर से चमकने लगेंगे और वो भी पूरे गोल गोल। नहीं भैया, मुझे चंदा मामा को देखे बिना नींद नहीं आती और मुझे तो मेरे गोल चंदा मामा ही अच्छे लगते हैं, एकदम सफेद मीठे रसगुल्ले जैसे। पता नहीं क्या हो जाता है चंदा मामा को, वो जब छोटे होने लगते हैं तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, कितना अंधेरा भी होने लगता है और और मुझे अंधेरे में डर लगता है। अच्छा तो मुझे भी नहीं लगता भैया, चंदा मामा तो पूरे गोल ही अच्छे लगते हैं। काश कि चंदा मामा कभी छोटे नहीं होते, हर रोज पूरे गोल ही रहते, कितना अच्छा होता ना। अरे मोनू, अब तू भी ये कृष्ण जैसी बातें करने लगा। अच्छा भैया, आप बताओ, आपको क्या ये आधे अधूरे चंदा मामा अच्छे लगते हैं क्या? नहीं, अच्छे तो मुझे भी नहीं लगते, पर हम इसके लिए कुछ कर भी तो नहीं सकते ना, हम तो बच्चे हैं।
मंगलू तुरंत उन बच्चों के पास गया और बोला,
अरे बच्चे हो तो क्या हुआ है, सच तो ये है कि तुम बच्चे ही चंदा मामा को बचा सकते हो। हाँ। अ, अ, आप कौन है?
मैं मंगलू हूँ, जैसे वो तुम सबके चंदा मामा है ना, वैसे ही मैं भी तुम्हारा मंगलू मामा हूँ। मैंने तुम लोगों की सारी बातें सुनी। बच्चों, तुम्हें पता है, पहले चंदा मामा हमेशा गोल रहते थे, पूरे गोल और एकदम सफेद। फिर उन पर किसी ने जादू कर दिया और चंदा मामा छोटे होने लगे। अच्छा, पर किसने किया ये जादू? यहाँ से बहुत दूर एक चुड़ैल रहती है, बहुत ही खतरनाक जादू करती है। उसी ने चंदा मामा को अपने जादू से बीमार कर दिया है। नहीं, ये सच नहीं है। अगर ऐसा है तो चंदा मामा खुद ही बड़े कैसे हो जाते हैं? बोलो बोलो। बच्चों, अपने चंदा मामा भी कम है क्या? उनके पास भी तो जादू है। लेकिन अफसोस की बात है कि चंदा मामा का जादू उस बुरी चुड़ैल के जादू के आगे कमजोर पड़ रहा है। हाँ, देखो ना, चंदा मामा पहले से कितने कमजोर हो गए हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो हो सकता है कि चंदा मामा वापस से पूरे गोल हो ही नहीं पाए। हाँ।
मंगलू की बातें सुनकर सभी बच्चे डर जाते हैं। दरअसल वो सभी मंगलू के बहकावे में आ गए थे और उस पर भरोसा करने लगे थे। तभी उनमें से एक बच्चा कहता है,
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मंगलू मामा, हमारे चंदा मामा को बचा लो ना।
मैं बचा तो सकता हूँ, थोड़ा बहुत जादू जानता हूँ मैं, हाँ, पर वह काफी नहीं। उस चुड़ैल को हराने के लिए मुझे तुम सबकी मदद चाहिए। वो चुड़ैल जो है ना, बहुत ताकतवर है, बहुत तैयारी करनी होगी, बहुत सारे हथियार बनाने होंगे और बहुत दूर तक सफर भी करना होगा मुझे। और बच्चों, इस सब के लिए मेरे पास जो है पैसे भी नहीं है, बताओ।
तो इसमें क्या बड़ी बात है मामा, हम अपने मम्मी पापा से लेके आते हैं ना पैसे।
अरे अरे रुको तो सही बेटा, ऐसा गजब मत कर देना।
अपने मम्मी पापा को इस बारे में मत बता देना गलती से भी। हाँ, पर क्यों मामा, पैसे तो मम्मी पापा ही देंगे ना।
वो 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 जो चुड़ैल है ना, <laughs> वो हर जगह नजर रखती है। अगर उसे पता चल गया कि उसे मैं हराने की तैयारी कर रहा हूँ और तुम लोगों के मम्मी पापा इसमें मेरी मदद कर रहे हैं, तो वो तुम्हारे मम्मी पापा पर भी जादू कर देगी। फिर फिर तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा। हाँ।
नहीं मंगलू मामा, फिर क्या करें, आप ही बताओ।
सबसे पहली बात, ये सीक्रेट मेरे और तुम लोगों के अलावा किसी को पता नहीं चलना चाहिए, चाहे जो हो जाए।
पर मामा, हम पैसे कहाँ से लाएंगे फिर?
पैसे तो तुम लोग लाओगे और अपने घरों से ही लाओगे, बस अपने मम्मी पापा को इसके बारे में कुछ नहीं बताना है। हाँ।
मतलब आप हमें चोरी करने को कह रहे हो मामा? ना बाबा ना, घर पे पता चल गया तो चंदा मामा का तो पता नहीं, हमारे मम्मी पापा हमें ही मार मार के छोटा जरूर कर देंगे।
अरे नहीं नहीं, ये चोरी थोड़ी ही है, है ये तो चंदा है, चंदा।
चंदा क्या मतलब?
अरे चंदा मामा मुसीबत में है और उन्हें बचाने के लिए तुम लोगों को चंदा इकट्ठा करके लाना है, और क्या, बस उस चुड़ैल को पता न चल जाए। हाँ, इसलिए सबको छिपके ये काम करना होगा। और हाँ, चंदा जितना ज्यादा होगा, चंदा मामा को बचाना उतना ही आसान होगा। एक बार मैं उस बुरी चुड़ैल को हरा दूं और चंदा मामा को बचा लूं, फिर देखना सब लोग तुम सबकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। हाँ।
सारे बच्चे मंगलू की बातों में आ गए थे। वो उसी दिन से घर जाकर पैसे इकट्ठे करने लगते हैं। बच्चे अपनी गुल्लक फोड़कर सारा पैसा निकाल लेते हैं और तो और अपने माता पिता के पास से चोरी भी कर लेते हैं। इसके अलावा वो अपने माता पिता से झूठ बोलकर किसी और काम के बहाने भी पैसे इकट्ठे कर लेते हैं। बच्चे मासूम थे, नहीं जानते थे कि ये सब खुराफाती मंगलू की चाल थी। उसने बच्चों को ठीक एक हफ़्ते बाद मिलने को कहा था। तब तक बच्चों ने काफ़ी सारे पैसे इकट्ठे कर लिए थे। बच्चों ने तय वक्त पर सारे पैसे मंगलू को लाकर दे दिए।
मंगलू मामा, देखो हमने कितना सारा चंदा इकट्ठा कर लिया। वैसे हम सोच रहे थे कि हम लोग भी चलते हैं आपके साथ उस बुरी चुड़ैल को हराने। कहीं आप अकेले पड़ गए तो हम सब मिलकर उसे मज़ा चखा देंगे। नहीं नहीं बच्चों, वो चुड़ैल बहुत ही खतरनाक है। मैं मामा हूँ ना तुम सबका, तुम सबको खतरे में कैसे डाल सकता हूँ? तुमने अपना काम कर दिया, अब सब मुझ पर छोड़ दो हैं। और याद रहे, जब तक मैं वापस नहीं आ जाता तब तक तुम्हें ये चंदे वाली बात किसी को भी नहीं बतानी है, ठीक है? अगर उस चुड़ैल को तुम लोगों के बारे में पता चल गया तो वो तुम लोगों के पीछे पड़ जाएगी। हाँ।
मंगलू की बातें सुनकर बच्चे डर जाते हैं। मंगलू पैसे लेकर चंपत हो जाता है। कई दिन बीत जाते हैं। चाँद के आकार को दिन ब दिन घटता देखकर बच्चे उदास हो जाते हैं और जब अमावस्या को चाँद बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता तो सबसे छोटा किशन रोने लगता है। उसके पिता उससे पूछते हैं।
अरे कृष्ण, क्या हो गया बेटा? तू रो क्यों रहा है? अरे
चंदा मामा, चंदा मामा नहीं है, लगता है बुरी चुड़ैल ने मंगलू मामा को हरा दिया है।
है? ये क्या अनाप शनाप बोल रहा है कृष्ण? कौन मंगलू मामा? कौन सी चुड़ैल?
किशन अपने पिता को सारी बात बता देता है। उसके पिता उसके सारे दोस्तों को बुलाकर पूछते हैं। बच्चे डर जाते हैं और कई बार पूछने पर सब सच बता देते हैं। फिर किशन के पिता सभी बच्चों के माता पिता से मिलकर उन्हें सब कुछ बताते हैं।
ये बहुत गलत किया उस मंगलू ने। ये वही मंगलू है ना जो पिछले महीने आपके घर चोरी करता पकड़ा गया था, है ना सूरजमल जी? हाँ भाई साहब, वही मक्कार लगता है। पैरों में गिरकर माफ़ी मांग रहा था उस दिन, इसलिए जाने दिया। क्या पता था कमबख्त हमारे बच्चों को ही बेवकूफ़ बना लेगा। अब तो उसे मजा चखाना ही पड़ेगा।
सभी लोग मिलकर मंगलू को पकड़ने की योजना बनाते हैं। पूरे गाँव में मुनादी करवाई जाती है।
सुनो सुनो सुनो, बड़े बूढ़े बच्चे सभी सुनो, गाँव में खजाना मिला है। सोना चांदी हीरे जवाहरात से भरा एक बक्सा है। पुरखों का ये खजाना कल प्रधान जी के घर सबको दिखाने के लिए रखा जाएगा। उसके बाद सरकार को सौंप दिया जाएगा।
मुनादी मंगलू भी सुनता है। उसका लालच एक बार फिर जागता है। वो अगले दिन सबसे पहले गाँव के प्रधान के घर पहुँच जाता है। वो अपना भेष बदलकर वहाँ जाता है। पहले तो उसे कोई नहीं पहचानता, लेकिन जैसे ही वो खजाने के बक्से को चुराने की कोशिश करता है, लोग उसे पकड़ लेते हैं। पकड़ में आने के बाद मंगलू गुस्से से कहता है,
ए, छोड़ दे मुझे, ये खजाना मेरा है। अगर मैं अभी ये खजाना लेकर नहीं गया तो सब तबाह हो जाएगा, पूरे गांव में आपदा आ जाएगी, आपदा। हाँ, तुम सब नहीं जानते, ये खजाना ये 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 शापित है, मुझे ले जाने दो इसे। मैं ही हूँ जो पूरे गांव को इस शाप से मुक्त करवा सकता हूँ।
मंगलू की बात सुनकर गांव का प्रधान खजाने का बक्सा खोलकर दिखाता है। वो बक्सा बिल्कुल खाली था। ये सब एक छलावा था जिसमें मंगलू फंस चुका था। मंगलू को भी सब कुछ समझने में देर नहीं लगी। वो सबसे माफी मांगने लगा, लेकिन किसी ने इस बार उसका भरोसा नहीं किया। मंगलू अब जेल की सलाखों के पीछे था। पछताने के सिवाय अब उसके पास करने को कुछ भी नहीं था। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniya देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।